दिल मेरे तू दीवाना है।
आप ऐसे क्यों देख रहे हैं?
क्योंकि आज तक किसी ने हीरा को मिस्टर हीरा कहकर नहीं कहा। क्या जानना चाहती हैं आप?
ये शाबाश। बस एक छोटा सा छोटा एक छोटा सा छोटा सा छोटा सा हाँ।
अब बस भी करो जी, बहुत हो गया। अरे।
दोस्तों, ये है बॉलीवुड की जानी मानी actress soundarya. दोस्तों, soundarya का असली नाम सौम्या सत्यनारायण था। उनका जन्म 18 जुलाई सन 1972 को कर्नाटक के कोलार में इंडस्ट्रियलिस्ट और कन्नड़ फिल्मों के राइटर के एस नारायण के यहाँ हुआ था। दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे में रिलीज हुई फिल्म सूर्यवंशम में हीरा ठाकुर अमिताभ बच्चन की पत्नी का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री soundarya की मुस्कान ने लोगों का दिल जीत लिया था। टेलीविज़न पर इस फिल्म का इतनी बार प्रसारण हो चुका है कि अब लोगों को फिल्म के डायलॉग भी रट गए हैं। soundarya ने इस फिल्म से ही हिंदी सिनेमा में कदम रखा था, लेकिन इसके बाद वो किसी और बॉलीवुड फिल्म में नजर नहीं आई। 27 अप्रैल साल 2003 को soundarya software engineer G S Raghu से शादी की। करियर के शुरुआती दौर में ही soundarya ने कई सुपरस्टार्स के साथ काम किया और एक के बाद एक कई हिट फिल्में दी। सन उन्नीस सौ बानवे में soundarya ने कन्नड़ फिल्म गंधर्व से बड़े पर्दे पर डेब्यू किया। 12 साल के करियर में उन्होंने 100 से भी अधिक ज़्यादा फिल्मों में काम किया। अपने छोटे से करियर में soundarya ने तमिल, मलयालम, तेलुगु, कन्नड़ और हिंदी फिल्म में काम किया। अभिनेत्री होने के साथ साथ soundarya फिल्म निर्माता भी थीं। उन्हें बेस्ट फीचर फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड भी मिला था। soundarya ने बॉलीवुड में साल 1999 में अमिताभ बच्चन के अपोजिट डेब्यू किया। soundarya ने दोबारा कभी बॉलीवुड का रुख नहीं किया। उन्होंने अपनी एमबीबीएस की पढ़ाई छोड़ फिल्मों में जाने का फैसला किया। साल 2003 में एक्टिंग की ऊंचाइयों पर रहते हुए soundarya ने अपने बचपन के और सॉफ्टवेयर इंजीनियर जी एस रघु से शादी कर ली थी। फिल्मों की मदद से दर्शकों का दिल जीतने के बाद साल 2004 में soundarya ने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। 17 अप्रैल 2004 में soundarya भाजपा के उम्मीदवार के लिए चुनाव प्रचार करने करीमनगर जा रही थी। बेंगलुरु के जक्कूर एयरफील्ड से उड़ान भरकर जब हेलीकॉप्टर 100 फीट तक पहुंचा तभी क्रैश हो गया। हादसे में soundarya, उनके भाई, दो अन्य की भी मौत हो गई थी। हेलीकॉप्टर जहां गिरा वहां एक शख्स काम कर रहा था। जब वो यात्रियों को बचाने के लिए पहुंचा तब जोरदार धमाका हुआ।
और चारों ओर आग ही आग फैल गई। लाशों की हालत तो ऐसी थी कि किसी को पहचाना भी नहीं जा सकता था। मौत से पहले soundarya ने अपने पिता के नाम पर बेंगलुरु में अनाथ बच्चों के लिए तीन स्कूल शुरू किए थे। कहा जाता है कि soundarya के बचपन में ही एक ज्योतिष ने उनकी आकस्मिक मृत्यु की भविष्यवाणी की थी। हर माँ बाप की तरह इनके भी माता पिता ने बेटी के लिए हवन पूजा पाठ सब करवाया। यहाँ तक कि इन्हें ड्राइविंग भी नहीं सीखने दी गई और हर समय इनके साथ एक बॉडीगार्ड भी मौजूद रहता था। साथ ही जब soundarya को अमिताभ बच्चन के साथ सूर्यवंशम फिल्म में काम करने का ऑफर मिला तो ज्योतिषी ने उन्हें कामयाबी के लिहाज से इस फिल्म को soundarya के लिए अच्छा बताया था, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि ये फिल्म उनके लिए बॉलीवुड की आखिरी फिल्म साबित हो सकती है। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक अवश्य करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।